Hello friends, welcome back to my channel. तो भाई आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि depreciation चैप्टर जो हमारे ca foundation accounts के अंदर है, ठीक है, और इसमें हम एक मेथड करने वाले हैं। इसमें मैं सारे मेथड कराऊंगा अलग-अलग वीडियो में, शॉर्ट रखेंगे वीडियो और एक एक क्वेश्चन हर एक वीडियो में कर लेंगे। तो आज का जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है वो है sum of years digit method. इसमें क्या करना होता है, देखो ये एक तरीके से बोला जाए तो डब्ल्यू डी बी का हमने सुना होगा, डब्ल्यू डी बी का ये एक तरीके से टू पॉइंट ओ वर्जन है। अब इसको करना कैसे होता है वो देखते हैं। इसमें सबसे पहले हम चेक करते हैं कि होता कैसे है। तो इसमें हमने क्या करना होता है, मैं पहले मॉड्यूल में दिखा दूँ आपको। तो सबसे पहले एक एग्जांपल ले लेते हैं। एग्जांपल में ले लिया हमने, एक मशीन ली, ठीक है, और ये मशीन है हमारी एक लाख रुपए की, ठीक, और इसकी जो लाइफ है, जो लाइफ है वो है पाँच साल की, फाइव ईयर्स, ठीक। अब आपने अगर डब्ल्यू डी बी पढ़ा होगा तो उसमें आपने ये देखा होगा कि सबसे पहले साल में, फर्स्ट ईयर में सबसे ज़्यादा क्या लगता है, depreciation, हाईएस्ट, सबसे ज़्यादा depreciation कब लगेगा, फर्स्ट ईयर में। फिर सेकंड ईयर में क्या होगा, उससे थोड़ा कम, फिर थर्ड ईयर में उससे थोड़ा कम, फोर्थ ईयर में उससे थोड़ा कम, और फिफ्थ ईयर में क्योंकि इस इस जो मशीन है इसकी लाइफ साइकिल ही पाँच साल की है, तो फिफ्थ ईयर में ये बिल्कुल नील हो जाएगी, ये मतलब है इसका। तो इसको हम प्रेजेंट इस तरीके से करते हैं ताकि इस फॉर्मूले से हम depreciation निकाल सकें। वो कैसे होगा देखो, हमारे पास कितने साल है टोटल, पाँच चार तीन दो एक। अब हम ना इन सबको जोड़ देते हैं, ठीक है, इन सबको जोड़ा और ये आता है हमारा फिफ्टीन, ठीक है। अब इसमें इसका मतलब फिफ्टीन हमारी जो है वो टोटल लाइफ ऑफ एसेट है, ठीक है। और इसको हमें ना रेशो में बांटना है। कैसे रेशो में बांटेंगे, जैसे फर्स्ट ईयर में देखो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड बन सकता है तुम्हारे लिए, लेकिन इसे अगर आप समझोगे तो आ जाएगा समझ में। कैसे होगा देखो, पहले साल में सबसे ज़्यादा depreciation लगेगा। अब हमने क्या करा, आपने देखा होगा रेशो जब हम बनाते हैं, मान लो हम पहले रेशो का कॉन्सेप्ट समझते हैं। रेशो का कॉन्सेप्ट समझने के लिए हम देखें, हमने एक मटेरियल बनाया, ठीक है, और उस मटेरियल में दो इंग्रेडिएंट लगते हैं, दो रॉ मटेरियल लगते हैं, ठीक है। एक रॉ मटेरियल ए है, एक रॉ मटेरियल बी है। इसमें लगते हैं, देखा जाए इसमें लगते हैं पांच प्रोडक्ट, पांच ए के लगेंगे और इसमें लगते हैं तीन, ठीक है। तो इनकी रेशो बन जाएगी, क्या रेशो बन जाएगी, ये टोटल हो गए एट। अब इस मटेरियल में ए का कितना लगा है, ठीक है, इस मटेरियल में ए का कितना लगा है उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, फाइव बाई एट, ये आपको रेशो आता होगा। और बी का कितना लगा है, थ्री बाई एट।
अभी तक आपका रेशो का ये क्लियर है। आप समझते हैं इसका इस depreciation के मेथड से क्या मतलब है। देखो फाइव इयर्स उसकी लाइफ है, लाइफ है, ठीक है। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि पाँच साल बाद, आफ्टर फाइव इयर्स, पाँच साल के बाद उस मशीनरी की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, नील होगी। इतना तो आपको पता होगा। पाँच साल अगर उसकी लाइफ है तो पाँच साल बाद तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इसका मतलब अगर मैं इस मशीन की वैल्यू लूँ रुपीज़ एक लाख रुपए, ठीक है, इस मशीन की वैल्यू एक लाख रुपए, तो मैं ये कह सकता हूँ कि पाँच साल का उसका टोटल depreciation एक लाख रुपए है। Total depreciation of five years ये कितना होगा, एक लाख रुपए। कैसे हुआ ये एक लाख रुपए? क्योंकि पाँच साल में देखो, पहले साल में जो फर्स्ट साल है उसमें कुछ लगा होगा, सेकंड साल में कुछ लगा होगा, ऐसे ऐसे टोटल पाँच साल तक लगा, और उस पाँच साल के टोटल depreciation काम करेंगे तो एक लाख रुपए आएगा। और ये एक लाख क्यों आया? क्योंकि पाँच साल बाद उसकी वैल्यू नील हो रही है, यानी कि पूरी एसेट खत्म हो गई। इसका मतलब जितनी भी उसकी वैल्यू थी उतना उस पर depreciation लग गया, यानी कि पाँच साल का टोटल depreciation एक लाख रुपए हो जाएगा जितनी उसकी वैल्यू थी। अब इस एक लाख को हमें फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में, फोर्थ ईयर में, फिफ्थ ईयर में डिवाइड करना है, और इस डिवाइड करने के लिए हम रेशो का यूज़ करते हैं। और उस रेशो का यूज़ किस लिए करेंगे, डब्ल्यू डी वी के हिसाब से, क्योंकि हमें पता है कि डब्ल्यू डी वी में पहले साल में फर्स्ट ईयर में सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है, सबसे ज़्यादा, और फिर सेकंड में उससे कम, थर्ड में उससे कम, फोर्थ में उससे कम, फिफ्थ में उससे कम। अब हमें इसका अरेंजमेंट कुछ इस तरीके से करना था इन रेशो का कि एंड में ना उस एसेट की वैल्यू, उस एसेट की वैल्यू बिल्कुल नील हो जाए। अब इसका रेशो कैसे बनाएं कि उसकी वैल्यू नील हो जाए, इसको बनाने का तरीका, इन सब का टोटल करो, फिफ्टीन आ गया। पहले साल में लगेगा फाइव बाय फिफ्टीन, पहले साल में तो वन बाय फिफ्टीन लगना था, नहीं, पहले साल में सबसे ज़्यादा लगेगा जो फाइव होता है। अब one two three four five, ठीक है, सबसे बड़ा क्या है फाइव, तो पहले साल में फाइव बाय फिफ्टीन लगेगा, फिर फोर बाय फिफ्टीन लगेगा सेकेंड ईयर में, फिर थ्री बाय फिफ्टीन, फिर टू बाय फिफ्टीन, फिर वन बाय फिफ्टीन। अब ये है पहले साल का depreciation, ये दूसरे साल का, ठीक है, ये तीसरे साल का, ये चौथे साल का, ये पांचवें साल का। अब एक बार ये बताओ कि अगर हम देखें यहाँ पे तो टोटल depreciation निकालें तो इन सब का टोटल करेंगे तो आपका फिफ्टीन बाय फिफ्टीन यानी कि वन, वन का मतलब जितनी भी उसकी वैल्यू थी एक लाख रुपए वो टोटल लग जाएगी। अब इसको थोड़ा प्रैक्टिकली समझते हैं क्या है यहाँ पे। देखो एक लाख रुपए की हमारी वो मशीन थी, ठीक है, और पाँच साल उसकी लाइफ थी, फाइव इयर्स की उसकी लाइफ थी। पहले साल में जो लगेगा वो लगेगा five by fifteen of total cost. इसका मतलब कि एक तरीके से आएगा thirty three three thirty three. पहले साल में उस एसेट की इतनी वैल्यू खत्म हो जाएगी। अब ये सबसे ज़्यादा है, उसकी पाँच साल की पूरी ड्यूरेशन में, उसकी पूरी लाइफ में सबसे ज़्यादा depreciation फर्स्ट ईयर में लगेगा। सेकेंड ईयर में कितना लगेगा बताओ? सेकेंड ईयर में लगेगा four by fifteen of one lakh. अब ये देखते हैं कितना आएगा। ये आएगा हमारा टू सिक्स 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 सेवन, ठीक है। थर्ड ईयर में देखते हैं, थर्ड ईयर में आएगा थ्री बाय फिफ्टीन और यहाँ से हमारा इसका आंसर आ जाएगा, आ, इसका आंसर आएगा फाइव और ये आगे ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। अब ऐसे ही यहाँ पर करेंगे हम फोर्थ ईयर में फोर बाय फोर नहीं आएगा, यहाँ पर कितना आएगा टू, तो टू बाय फिफ्टीन इंटू में वन लाख। और ये जो भी वैल्यू निकल रही है ना, ये depreciation की वैल्यू निकल रही है सारी की सारी। इतना इतना depreciation उसमें फर्स्ट साल में इतना लगेगा, सेकंड में इतना, थर्ड में इतना, फोर्थ में इतना। तो इसका भी निकाल लेते हैं, one lakh into two by fifteen, तो ये आ गया हमारा one three three thirty three. Fifth year जो उसका लास्ट ईयर होगा उसमें लगेगा हमारा one by fifteen of one lakh rupees. तो आई थिंक ये आएगा हमारा सिक्स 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 सेवन और इन सब का आप टोटल करोगे तो आएगा पचास हज़ार रुपये, यानी कि पूरे उसके पाँच साल में टोटल पचास हज़ार का depreciation लग गया, इसलिए आफ्टर फाइव ईयर्स उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, नील। तो ऐसे हमें पहले depreciation निकालना होता है वर्किंग नोट में। ये सारा जो भी हमने निकाला है, ठीक है, ये सारा हमारा depreciation है, फर्स्ट ईयर का, सेकंड ईयर का, थर्ड ईयर का, फोर्थ ईयर का, ऐसे निकाल के और इसे हम अकाउंट में पुट करते जाएंगे और एंड में फाइनल आंसर निकाल देंगे। अब इसकी एक illustration है वो करके देख लेते हैं। यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर एक मशीन है दस लाख रुपए की है, ठीक है, और इसकी यूजफुल लाइफ टेन ईयर्स है, स्क्रैप वैल्यू है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अब इसमें स्क्रैप वैल्यू भी आ जाए तो कैसे करेंगे? The machine was put to use एक जनवरी 2014 से इसे यूज़ में लाया गया है। तो हमें मशी-, मशीनरी अकाउंट और depreciation अकाउंट दिखाना है 2019 का। अब देखो यहाँ क्वेश्चन पढ़ना बहुत ज़रूरी है, उसने बोला 2019 का दिखाओ अकाउंट, तो हमें 2019 के हिसाब से बनाना पड़ेगा। तो एक बार इसे देख लेते हैं, जब स्क्रैप वैल्यू आए तो कैसे सॉल्व करना है। देखो दस लाख की मशीन है, और जब 10 साल बाद आफ्टर 10 इयर्स, 10 इयर्स का उसका लाइफ साइकिल है, अब 10 इयर्स के बाद उसकी वैल्यू ना लास्ट में 1,20,000 रुपये बच जाएगी, यानी कि टोटल 10 सालों के अंदर उसमें कितना depreciation लगा है, 8,80,000। अब हमें इसी 8,80,000 को 10 सालों में बांटना है, और वो कैसे बटेंगे वो आपको मैंने बता दिया रेशो बना के। तो हमें क्या कर लेना है, 1 से लेके 1 plus two plus three plus four plus five plus six plus seven plus eight plus nine plus ten, और डिवाइड बाय क्या कर देना है, कुछ नहीं करना अभी, बता देता हूँ अभी। हमने ये सारा सम निकाल लिया और इसका सम करके देखते हैं कितना आएगा। इसका सम आता है हमारा टोटल 55, राइट। अब इस 55 आ गया। अब हमने देखते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करना कैसे आ गया। देखो उसने बोला है 2019 का अकाउंट बनाओ। अब मैं मशीनरी अकाउंट बना रहा हूँ, depreciation तो आप खुद भी बना सकते हो। तो to balance BD by depreciation, ठीक है, और बाय बैलेंस सीडी, हमें ये तीन चीज़ें फिल करनी है। सबसे पहले हमें 2019 का ओपनिंग बैलेंस निकालना होगा, फिर 2019 के लिए depreciation, और ये तो आराम से निकल ही जाएगा। तो ओपनिंग बैलेंस निकालने के लिए हम सबसे पहले वर्किंग बनाते हैं। तो वर्किंग नोट 1 जो हम ओपनिंग बैलेंस के लिए बनाएंगे, इसमें क्या करेंगे हम पहले ये देखते हैं उसने एक 2014 से स्टार्ट करी और 2019 पे हम आ चुके हैं, यानी कि कितने साल हो गए, 2014 पूरा, 15, 16, 17, 18 और 19 से उसने हमें 19 का अकाउंट बनाना है, यानी कि कितने बन गए, 1 2 3 4 5। इसका मतलब शुरू के 5 साल depreciation लग चुका है, 1 2 3 4 5, शुरू के 5 साल depreciation लग चुका है। वो लगा कैसे होगा, टेन बाय फिफ्टी फाइव सबसे पहले लगा होगा, फिर नाइन बाय फिफ्टी फाइव। अब ये 10 कैसे लिया मैंने, इसकी लाइफ 10 साल की, 10 साल की थी, तो इसलिए सबसे पहले हम 10 लेंगे क्योंकि फर्स्ट ईयर में सबसे बड़ा लगता है। फिर eight by fifty five, fifty five आएगा यहाँ पे, और फिर सेवन बाय फिफ्टी फाइव, और फिर यहाँ आएगा सिक्स बाय फिफ्टी फाइव। इसका मतलब 2019 तक आते आते उसमें इतना depreciation लग चुका होगा। अब इसको हम टोटल कर लेते हैं, कितना आएगा 55 और ये 19 और 19, 10 प्लस 9 प्लस 8 प्लस 7 प्लस 6, तो आ गया हमारा 40। इसका मतलब शुरू के 5 सालों में उसमें फोर्टी बाय फिफ्टी फाइव का depreciation लग गया होगा। और ये किसका होगा, 8,80,000, क्योंकि इतना ही तो depreciation लगना था। अब हम इसका निकाल लेते हैं, 8,80,000 गुणा फोर्टी डिवाइड बाय फिफ्टी फाइव, तो ये आ गया हमारा 6,40,000। इसका मतलब 2019 तक आते आते उसमें 6,40,000 का depreciation लग चुका है। यहाँ पर लिखो लग चुका है। इसका मतलब ओपनिंग बैलेंस क्या होगा, ओपनिंग बैलेंस will be ten lakh, क्योंकि कितने में हमने खरीदी थी, और अब तक कितना depreciation लग चुका है, छः लाख चालीस हज़ार का। तो हमारी वैल्यू कितनी आ गई, आई थिंक ये आएगी तीन लाख साठ हज़ार। इसका मतलब दो हज़ार उन्नीस के ओपनिंग में जो वैल्यू आएगी वो आएगी तीन लाख साठ हज़ार रुपये। और अब दो हज़ार उन्नीस का depreciation लगेगा, तो अब बताओ कौन सा depreciation लगेगा। अट्ठारह तक तो छः बाय पचपन लग गया था, इसके बाद क्या आएगा दो हज़ार उन्नीस का पाँच बाय पचपन। तो लगाते हैं क्या लगेगा, वर्किंग नोट नंबर टू बना देते हैं, depreciation फॉर टू थाउजेंड नाइनटीन। इसमें लिखेंगे हम आठ लाख अस्सी हज़ार गुणा में फाइव बाय फिफ्टी फाइव, तो इसका आ गया एक लाख दस हज़ार। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे एक लाख दस हज़ार रुपये, और यहाँ पर क्लोजिंग बैलेंस हमारा आ जाएगा ढाई लाख। इसके जल्दबाजी में यहाँ पर तुम्हारा क्या आएगा, इसे हम डिवाइड करेंगे आठ लाख अस्सी हज़ार गुणा पाँच डिवाइड बाय पचपन, तो ये अस्सी हज़ार आएगा, राइट। बाकी कुछ नहीं है, बस ये कैलकुलेशन मिस्टेक हुई है। तो यहाँ पर हम करेक्ट कर देंगे इसे, अस्सी हज़ार रुपये यहाँ लिख देंगे, और यहाँ पर आ जाएगा हमारा कितना आएगा, दो लाख साठ हज़ार। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन ख़त्म होता है। अगले पार्ट में मिलेंगे अगले मेथड के साथ, जो कि अगला मेथड हमारा होगा, चेक करते हैं कौन सा मेथड हमारा अगला, मशीन आवर मेथड। तो मशीन आवर मेथड शॉर्ट होगा ये, इसका एक क्वेश्चन भी कर लेंगे जो दे रखा है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, peace out.